बच्चे से लेके तो 130 साल तक तो कोई प्रॉब्लिम नहीं ऐसा सुन्दर पैकेज त्यार किया उन्होंने उन्होंने ये शरीर सामने रखा और उस तरह से एक एक पार्ट लेते हुए डिजाइन किया तो उसकी शुरात ही उन्होंने प्राथना से कि क्योंकि हर धर्म में कुछ कुछ स्विकार करते हैं तो कुछ नहीं करते तो उन्होंने दिखा कि सबको एकसेप्ट करने वाला जिसको जो नहीं चाहिए वो हटा दिया क्योंकि यह सब तद्यमंडली आर्ट अफ लिविंग के रवी शंकर जी रहे या पतंजली के रामदेव बाबा या मूंगेर या ल भी कर सकते हैं और जो प्राणिक है जिनको जो डिसीज है वो तो अलग अलग टाइप से करेंगी हमने दिखाया कि अलग डिसीज के लिए अलग आसन कोंसे है लेकिन यहां प्रोटोकाल सभी के लिए है चलिए शुरुवात करते हैं उन्होंने प्रार्थना कोंसे लिए उस से मैं पहले कहूंगा फिर आपको उसको दोराना है और दोनों हातों की ज्ञान मुद्रा या नमस का स्थिति में भी कर सकते हो ओम संगच्छद्वम संवद्द्वम सव मनासी जानताम देवा भागम यथा पुर्वे संजानाना उपासते संजानाना उपासते यह रुगवेद में की बड़ी सिंपल लेकिन अर्थपुर्णा संगच्छद्व हम सब मिलकर चले हम सब ग्यानी बने हम सब प्रेम से बुले और हम सब हमारे पुर्जों के बाती उनकी करते हुए का पालन करे यह प्रार्थना और फिर उन्होंने शुरू किया शेरीर संच उनका थोड़ा अलग अलग है लेकिन सुन्दर है हल्का फुल्का है सभी कर सकते हैं जगे भे खड़े होते हैं सबसे पहले उन्होंने गर्दन और यह पूरा स्ट्रक्चर देखा यह गर्दन को लिया उन्होंने इसको गर्दन को कहती ग्रीवा ग्रीवा चालन तो इस ताइप से भी खड़े रह सकते हो यह सावधान में भी रह सकते हो जैसा आपको बबन लगे उन्होंने जू किया इस तरह से ठोड़ा सव दोनों पिरेंगे ले लिये और शाथ कमर पे ले ले लिये और सास लिया और छोटे ठोधे गर्दन नीचे लाई सिन्हे को टच किया फिर सास लेते लेते गर्दन को पीछे लेकर गय कि इतना पीछे लेके गए कि पीछे में चिपक गई हो फिर सास लेते लेते सेंटर और एक बार सास लेंगे और छोड़ते छोड़ते नीचे आएंगे हनूस सिने को लगनी चाहिए कोशिश करो फिर सास लेते लेते गर्दन पीछे पूर्ड सी हलकी सी ताकत लगाना क्योंकि अभी मुबाइल का इस्तेमाल भूत हो रहा है और हम चाहते हैं कि गर्दन के प्रॉब्लम न आए सर्वाइकल स्पॉंडिलिसिस नहीं होना चाहिए इसलिए चलिए आगी पीछ हो गया अब लेप्ट साइड राइट साइड साइड सांस लो छोटे छोटे लेप्ट साइड में लुड़क ने दो गर्दन को ताकत लगाना नहीं हलका पहले देखना प्रैस करना कहा तक जाती सांस लेते लेते सेंटर यहीं क्रिया गुर्द दिशा से सांस लो छोटे छोटे राइट सांस लेते लेते सेंटर अगें बंसमॉर सांस लो लैप्ट सांस लेते सेंटर गुर्द दिशा से सांस लो राइट सेंटर दो डारेक्शन होगे आगे पीछे लेट राइट अब तीर चा सांस लेते लेट साइड में देख रहे हो गर्दन पूरी तरह से पीछे में देख रही है पीछे में क्या है उसको देखो गरदन को अच्छा सा क्विस्ट करो और वहां स्थीर हो जाओ पिर सांस लेते लेते सेंटर एक रेव उतेदिशा से राइट सांस लेते लेते राइट चोटे-चोटे सेंटर और एक बार लेप लिट करेंगे सांस लो लेप सायट पहले से बस्ट और थोडा तिर्चा जा सकता हूं क्या कोशीच तो करो सांस चोटे-चोटे सेंटर राइट वापस तीन डारेक्शन होगे चोफा डारेक्शन 360 में गर्दन को घुमाना है सास लो छोड़ते छोड़ते नीचे लेफ्ट शोल्डर फिर पीछे राइट शोल्डर नीचे again लेफ्ट शोल्डर पीछे राइट शोल्डर नीचे एक क्रिया गुर्द दिशा से राइट शोल्डर पीछे में लेट शोल्डर नीचे, राइट शोल्डर पीछे में लेट नीचे, इस तरह से ये हो गया अमारा गृवा चालन, दिन भरे में जब भी आपको लगता है, अकड़ान जगड़ान शुरू कर देना, बिलन धास, तो ये आपके प्राब्लेम सौलो जाएंगे, लेकिन अगर आप कटिंग करने जा रहे हैं, और सलून में वो बंदा क्या करता है, ये तोड़ता है, करकर करकर, हाथ लगाने नहीं देना, ने तो, जब भी आप एज जैसा बढ़ता है, तो हाइब्रिशन कंपन और वो करते हिलन सकंद चालन, घ्रिवा चालन, सकंद चालन, सकंद चालन के लिए दुना सामने, उपर, नीचे, अब दोनों हाथ वैसे ही जाने दो, जैसे उपर जाने के बाद, दोनों के डारेक्शन एक में के अपोजिट रहेंगे, तलवे बाहर रहेंगे, तलवे बाहर रहेंगे, दोनो हाथ कान को सटे हुए दीरे से नीचे और एक बार जैसे के वैसे जाने दो हाथों को चेंज मत करो पल्टाओ मत देखो कैसा खीचाओ तो नहीं मैंसुस हो रहा है दीरे से नीचे दोना हाथ सामने टच वन टू थ्री पॉर फाइव बज उजे वन टू थ्री पॉर फाइव कोनिया टच करो कोनिया टच दूनों हाथ कोनिया टच करो वान टू ट्री पॉर फाइव रिवर्स वान टू ट्री पॉर फाइव वैरी गुड तो हमारा ग्रिवा चालन हो गया सकंद चालन हो गया अब आते कटी चालन कटी याने कमर दोना सामने लेलो एक में को समान अंतर अब चलो दोनों हाथ लेके लेफ्ट साइड में इतने लेफ्ट साइड में जाओ कि राइट हैंड लेफ्ट कंदे पे आएगा शोल्डर पे और लेफ्ट हैंड कमर से अच्छा खासा ट्विस्ट मिल रहा है कटी चालन कुछ कुछ हो रहा है कमर में होने दो वापस राइट साइड अब लेफ्ट हैंड राइट शोल्डर पे आने होला है जाने तो लेफ्ट राइट हैंड बहुत बहुत पीछे कमर को अच्छा ट्विस्ट मिलने दो धीर से वापस योग्या कटी चालन अब आते घुटना चालन दो राइट सामने और पीछे में चेर रखिए ऐसा सोच के बैठ जाओ योग जाएगा घुटना चालन रुको वहाँ पे थोड़ा कुछ कुछ हो रहा है घुटने में होने दो रुको देरे से खड़े जाओ तो यह पात साथ बार करना होता है तब कई तो यह चार प्रकार के चालन हो गए अब खड़े में कुछ उन्होंने आसन दिये है नमबर वन ताडासन दोनों हाथ ऊपर उंगलिया फसा दो वान चो थ्री उंगलियों पर खड़े हो जाओ और की जो और थोड़ा सिंपल ताडासन दिये से नीचे फिर उन्होंने लिया है रुक्षासन जो आँने कलपर सो करके देखा था रुक्षासन तो बैलंसिंग है लेकिन सपोर्ट लेते हुए आप कर सकते हो बहुत सुन्दर किया बैलंस भी अच्छा समाल रहे है पैर भी थोड़ा सा पीछे धकेलना उसको आ गया आता है वो तो पीछे धकेलना तेरे से नीचे पैर चेंज पच्छों को जरू बताना हाइड बढ़ाने के लिए रुक्षासन वो ताड़ासन बढ़ा काम में आता है तीरे से नीचे यह गया रुक्षासन अब आते हैं त्रीको नासल दोनों परमें फासला लेफ पैर का पंजा बाजू में राइट हैंड कान को चिपका हुआ और राइट हैंड को देखते हुए और घुटना सीधा और हाथ को देख रहे हो और पंजे के बाजू में लेफ थैन आ जाएगा और राइट को आप देख रहे हो जो सीधा है लाके ऐसा किया एक है कि मुझे संदर नीट लिए से नीछे यहीं कर लो लेप्ट हैंड कान को जिपते हुए चलो नीचे राइट प्रके बाजू में जाएगा और हत को देख रहे हो, कमर में कुछ-कुछ हो रहा है, लाभ मिलना ही मिलना है, अब आते हैं, अर्धर चक्रासन, दिन बद जुके रहते हो, वो सुन्दर डिजैन किया ये प्रोटोकॉल, तोनवाद या रखो, सांस लेते लेते, गर्धन पीछे ढगे लो, और थोड़ा, और थोड़ा, सीना गर्धन पीछे जा रही है, और कमर को हाथों से प्रेशर दे रहे हैं, अर्धर चक्रासन, दीरे से से दे, जीने चुने आसन दिये गए है, जो सभी बड़े आराम से कर सकते हैं, अब नीचे बै है, इसका नाम है वज्चरासन, आजाओ सभी जयने वज्चरासन में, इसका नाम है वज्चरासन, दुनों पेर फोल्ड, दुनावाथ इस तरह से, सभी कर सकते हैं, वज्चरासन के बाद, आपको शशकासन दुनों हाथ उपर छोड़ते छोड़ते नीचे मातर टिका देंगे और ये हो जाएगा शशकासन हीरे से उपर पाज्यू से हाथ नीचे शशकासन फिर उन्होंने लिया है दंडासन दूनों पैश ही डे दोनों हाथ कमर के आझवाजय में यह हो गया दंडासन और एच पर उन्होंने ख्याल रखा और प्रोटोकॉल को तैयर कैई दंडासन के बाद उन्होंने बटन न प्लाइए कि पोजिशन ले लो और इसको उन्नोंने भदरासन नाम दिया आगे खीचने के लिए का न की ऐसे करने की जगर सिर्थ खीचो अपने तरफ यह हो जाता है भध्रासन नाम दिया है भध्रासन थोड़ा सा दबाते जाना परों को खीचाओं तरफ जंगाओं में आता है थोड़ा सा देख तेरे से दुनों परसीदे फिर उन्होंने बैठक स्थिती में सिंपल वाले अर्ध उष्ट्रासन उष्ट्रासन तो और एक बार वज़्दासन स्थिती में आ जाओ फिर उन्होंने दुनों घुट्ने पर खड़े किया और फिर अर्ध उष्ट्रासन में यहां हाथ डाले और गवज़्दन को पीछे लेकिए यह हो गया हमारा अर्ध उष्ट्रासन दीरे से जिते, लेकिन पूर्न उस्टासन के लिए, राइट हैंड, राइट पर केड़ी, पकड़ लिया, लेप्ट हैंड, लेप्पर केड़ी, यह होगा पूर्न उस्टासन, दीरे से, बचासन सिती में आते हैं, बड़ा सिंपल आसन, हमने दोनों किये, अब आते हैं, मंडुक आसन, अंगुठे को अंदर ले लो, ना भी क्या आजबाजू में रखो, यह डाइबेटिस के लिए बड़ा काम में आता है, सांस लो, छोड़ते छोड़ते आगे, दीरे से उपर, फिर लिया है उन्होंने वक्रासन, तो रोपे सीदे, राइट पर फोल्ड, लेफ्ट हैंड उसके पीछ में, और बड़े आराम से पीछे में देखना है, जोर जब असने बिल्कुल नहीं, सहज़ता से, वक्रा कमर में, धीरे से हाथ निका लिए, छोड़ दिए, प्रोटोकॉल में, क्लिस्ट आसन बिल्कुल नहीं लिए गए, सभी कर सकेंगे, इस तरह से ही लिए गए हैं, दुसरे साइट से, रिलाक्स, इसके बाद में उन्होंने कुछ पेट के बल पे लिए, सरल हस्त भुजंगासन, चलो करके देखते हैं, पेट के बल पे आते हैं, सरल हस्त, क्यूंकि जेस्ट नागरिक यह नहीं कर पाते, लेकिन यह सरल हस्त बड़े आराम से कर पाते हैं, दोनों हाथ कोभणियों से जमिन को चिपके हुए, दोनों पैर एकमे को चिपके हुए, अब यहाँ पे नाभी पर से, पुरा शरय उपर में उठाना है, यह उग्या सरल हस्त हाथ सीधे है पूनियों से करके इसको सरल हस्त सिंपन भुजंग आसन देरे से निचे और जो यह आये जवान है उनके लिए पूर्ण भुजंग आसन यह पूर्ण तल्वे पे हतों के खड़े हुई जाने फिर उन्होंने शलब आसन दोनों पे रुखो उठाते हुए यह शलब आसन लिया है तीर निचे फिर उन्होंने पेट के बल पे धनूरासन दनुष्यसरीका का और इस तरह से सिंपल में रिलाक्स फिर उन्होंने पीट के बल पे पवनमुक्तासन अर्दहलासन जो उन्होंने उस दिन देखें बाल जर्णना नहीं चाहिए काले रहने चाहिए माईग्रेंसी रदल्ध नहीं होना चाहिए इसके लिए उन्होंने और जंगाव की चर्वी यहां पे कम होनी चाहिए इसलिए उत्तान पादासन यह लिया है इसको 60 सेकंड तक रुखने की कोशिश करना है जितना भी संभव हो उतना रुखना लेकिन यह उत्तान पादासन दूसरा अर्दहलासन 91 दोनों पेरों को लाते हैं तो यह अर्दहलासन होता है तीस रा जो है पीट के बल पे पवनमुक्तासन दोनों पेर फोल करना है दोनों पेरों को पकड़ना है और उन्हों लगाने की कोशिश करना है तो यह हो जाता है पोवनमुक्तासन पिर थोड़ा सा एक मिका शवासन लिया है दोनों हाथ कमर के आजवाजू में संपून शर्री को शितिले छोड़ना है सासों को धीरे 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 संथ गती लाना है अगर सास भराई है तो शवाजू रुपी आसन में जाना है दोनों पैर दोनों पैरों की पिंदलिया उटने जंगाओं के जोड़ कमर पेट सीना दोनों हाथ संपून शरी शितिल शितिल करना है शानता है पिर दिरे से बाईक कर उड़ाते हुए लेफ्ट साइड में हमें उटके बैठना है गीने चुने उन्होंने हमें प्राणायम भी पताया है वह हम करके देखेंगे क्योंकि जब यह पूरी टीम इकट आई तो हरेक का कुछ का कुछ स्पेशलाइजन था जैसा कि रामदेवावा का कपाल भाती स्पेशलाइजन वह डाला आर्ट आप लिएंग का नाड़ी शोदन तो वह डाला तो ऐसे करते करते चार पाच प्राणायम आई गे जो बड़े इंपॉर्टन है जो नियमित करना है तो पहला डाला है उन्होंने कपाल भाती भस्तिका नहीं लिया यह अपने आप में अपनी सास लेते हो छोड़ते हो वह आईजूम करके चले लेकिन हम थोड़ा सकर लेंगे सास को लंबा लो लंबा करो दूसरा कपाल भाती थोड़ा कसके करो अभी पेट खालिए मस्त हो जाएगा बाद में नहीं होता सुबह में इसकी खासियत है और चार कंडिशन तो मैंने बताया किसने नहीं करना है कि एंसी प्रेज्ट में नहीं करना है गर्भूत इस्थरी को नहीं बताना हाइपपरटेशन हार डिसी वार लों नहीं करना और सीजर आपरेशन वार्षय को नहीं कि आपेशन नहीं लिए आफिका एक मिनिट मस्ता करो अब आते हैं नाड़ी शोधन अब लिक में उन्होंने अनुलोम विलोम भी दिया है जिनको जो भी सम्भव है अनुलोम विलोम तो सिंपल है चलो उसको एक मिन करेंगे और एक मिन नाड़ी शोधन को करेंगे लेप से लिया राइट से छोड़ा राइट से लिया लेप से छोड़ा अनुलोम विलोम अनुलो विलों इन्हेल एक्सेल करेंगे हम नाड़ी शोदन अंतरकुम्बक या अलका सच अलंद्रबंद लगाने वाल हैं लेट से स्टार्ट सास्व को देना शुरू राइट से छोड़ा पिर राइट से लिया पिंगा से और यहां पर लगा दिया मैंने जालंद्रबंद इडा से छोड़ा पुरा खुला कर दिया फिर इडा से लिया लेट से और यहां लगाया जालंद्रबंद अंतरकुम्बक पिंगा से छोड़ा खली किया प्रश्वास और लिया यहां अंतरकुम्बक नाड़ी शोदन और अनुलो मिलो इतना ही फरकाइस में फिर इस प्रोटोकॉल में थोड़ा सा ध्यान लिया गया है दोनों हाथ की ग्यान मुद्रा मन शांत आखे बन और सासों के उपर वोकल तो सास कैसी आती है कैसी जाती है नासिका के अगभभ को देखो और एडा और पिंगडा जब सास लिते हैं और कितने तरह तक अंदर रोकते हैं और कब बाहर छोड़ते हैं यह माइनूर्टी देखो लेना भी नीच वंड़ा भी ने अपने आप में जो होता है उसको देखना है अपने आप में ध्यान लग जाएगा गिंते गिंते भुल जाओगी गिनना भी बड़ा कठीने आके बन करना है लेकिन एक बार ध्यान का चस्का लग गया meditation आपको रोज चाओगी करने की चलो start पुल झाल करना है कि अपर आपको पर से चेरे पर सीखवाती है कि लास्ट में उन्होंने संकल पर लिया है कि मैं बचन लेता हो कि संकल पर लेता हो कि योग प्राणायम नियमित करूंगा समाज को भी बताऊंगा सब को बताऊंगा इस तरह से यह एक ही जून को हम पुरी विश्व इसको फालो करता है और शांति पाठ के लिए उन्होंने जो चुना है वो ओम सर्वे भावंतु सुख इस तरह से 40 मिट का यह जो प्रोटोकाल है सभी सरस्तास एक कर सकते हैं इसने कोई दिक्कत नहीं जो डिफिकल्ट है जिनको जो क्राणिक प्रॉबल्म है वह उस तरह से लगःग कर सकते लेकिन यह प्रोटोकाल हमें मौलूम होना चाहिए इसलिए मैंने आज इसको गवर कि आप थोड़ा सा देखते कि जब नर्वस निस आता है और एकदम फ्रेश होना चाहते हो तो कुछ क्रियाय बताता हो वो जरूर आप करके उसका आइदा उठा सकते हो एक बार करके देखेंगे जब आप बालों को तेल लगाते हो तेल लगाने के वाद यहां थोड़ा सा ऐसा करना करके देखो उघ्लिया उसको ऐप मार रहे हो टक टक कर रहे हो अगर आपने कभी हीड मसाज चिया होंगा सलुन में तो पताच चलेगा आपकोा कैसा मजा आता है DOUntक दे ए यहां प्रूइंब करता है तो यहां इसको favorite करना है number 2 कानों को खीचना है है अभी कोई खीचेगा ने आपको खीचना पड़ेगा स्कूल में टीचर खीशते यह धी इतना ही important है कानों को खीचना ती नंबर 27 गालों को रगन ना हम पाउडर लगाते से उपर उपर से नहीं रगडो कुछ-कुछ फायदे उठाओ पूरा गालों को रख लो क्लॉक्वाइज अंटिक्लॉक्वाइज फिर आते हैं चौथे नंबर पे भूजाए भूजाए पहलवान मालूम है आखाडे में उतरने से पहले क्या करता है यह इसा करता है आखाडे में उतरनी से पहले यह हो गया कि यह दूसरे को थप आता है यह इस तर से और फिर कहता है चल आज़ा मैदान में ओं है के पूरे पॉइंट हो रहे है और पूरी बॉड़ी तैयर हो जाते है पिर आते हैं ये नाभी नाभी इतनी वंचित रहती को उसको हाती नहीं लगाते हैं उसमें उंगली डालो और क्लॉक्वाइज एंडिक्लॉक्वाइज घुमाओ अच्छा मस्त ये सब अनुभों करने की बात है और जो लाब लेना चाहते हो तो वो पता चलेगा यार अच्छ जो भी कुछ प्रयोक तो करके देखो घर के घर में पॉसिबल है फिर आते हैं घुट्ने यह दुनों उसको सहलाना यह चाहसा खोब रेल देल लेगा चमस्त मालिश करना फिर आते हैं पिंडलिया यह पिंडलियों को हलके हाथों से दबाना तो यह पूरे पॉइंट यहां क एक्टिवेट होंगे और एकदम फ्रेश हो जाओगे आप फिर तलवे केड़ी इसको थोड़ा सा एक्क्यूपिशर पॉइंट देना क्यूंकि हातों में जो पॉइंट है पूरे की पूरे पॉइंट पैरों में है तो जब नाते हो नाते समय एक पूमेक स्टोर मिलता है खर और हातों का बताया था मैंने यह मुद्रा है लेकिन ख्याल में ने रहता तो ताली का महतों बताया था यह किड्नी यह थाराइट टॉंसील यह मेमरी शार्प यह यह कम सुनाई देना यह अस्तमा दमाब्रकडिस यह श्वरसन संबंदी विकार वीपार वीजन बच्चों को जरूर बताना यह दो उंगलिया बड़ी काम की चश्मा नहीं लगेगा बहुत देर से लगेगा वो सुरी की किरने देखना है सुब सुरे का उदे देखना है बच्चों को आखों के प्रॉब्लेम बहुत बटती जा रहे है क्यों कि लैप्टॉप मोबाइल टीवी इतना द नमबर टू सुरे की किरने देखना नमबर थ्री जब भी सुबू उठते हो ओंजीत पानी गएचा सुब भरहेची और डोई बुढ़वाईची तसते पात्रह यह ता था उसमें भी आप कर सकते हो और नमबर चार अनुलोम विलोम प्रानायाम तो आखों के प्रॉब्लेम स आखे धोना और पानी भरपूर मात्रा में पीना आवला कुछ-कुछ चीज़ा आपको करना पड़ेगा यह सबी जो बाते थी यह हम करते नहीं इसलिए यह तो यह हातों के पॉइंट धेर सारे लाभ देते मैलाओ के समस्ते विकार यहां दबाने को कहा था मैंने यहां पर स खीचना है तो यहां से करंड लगता है पूरी नस नाडिया खुल जाती है यह इस तरह से तो और नकुने रगटे तो बालों के लिए अच्छा है जब नहाते हो तो नहाते समय साबुन लगाया और पानी बुड़बुड बुड़बुड नहीं ऐसा नहीं है अगर दिवाली में आप अभ्यंगम स्नान करते हो अभ्यंग स्नान मालूँ है उटने लगाते हो रगट साबुन लगाया तो रगड़ो नस नाडिया रगड़ो तो पुच्चा ऐसी रगणना चाहिए तब हो होता है स्नान सिर्फ पानी डालना यानि स्नान नहीं तो ब्लड़ सर्कुलेशन बड़े सुचारूरूरू से होता है यह सभी सभी पोइंट जो पता है मैंने यह चल में नहीं रहेंगे तो क्या करना था ये पाद जब भी वक्त मिलता है यह एक्टिवेट करो पूरे पॉइंट प्रेस होते हैं और एक्क्यूपेशर के लाब मिल जाते हैं थोड़ा तल्वे को देखना कभी कभार यह इतना सफेद दिखना शुरू हो जाता है आपने लोट चान गुरी पढ़ लेला है नहीं हीमोगलोबीन क विसी डबली विसी तो कल मैंने क्या बताया था आपको गुर्वेल वो पौधा आपको लगाना ही लगाना है जो नाकुरवाले मेरे पास से कभी भी ले जा सकते हो इंसुलिन प्रांट गुर्वेल पान फुटी कभी और घर के गर्मिल में लगा लेना यह पूरे पॉइंट चाहिए और पैरो के लिए उसको रगना है तो वो चीज़े हो जाएगी फिर मने मुद्रा का दिखाता है मुद्रा जब भी आप प्रानायम करते हो या कुछ एक्टिविटी तो एक साथ एक फ्री वाला काम तो मुद्रा बहुत काम करती है अगर सही डंग से आप करते हो तो और यह इंडेक्स फिंगर वायू का प्रतिक है तो मैंने कहा था कि acidity बद्द कुष्टता है पेट साप नहीं होता तो यह वायू का दबा दिया तो यह वायू मुद्रा यह मुद्रा लगानी है जब हम प्रानायम करते है तो यह मुद्रा चेंज करते जाना यह होगी हमारी acidity बद्द कुष्टता के लिए वायू मुद्रा अगर तचेची विकार है skin disease है तो में यह जलम मुद्रा लगाना पड़ेगा यह है जलम मुद्रा अगर मोटा पाए obesity है कम करना चाहते हो चर्वी तो मैंने पूर्थी को दबा दिया नीचे में और उसके उपर अगनी प्रे जो दुबल है protein vitamins की कम तरता है करोना से उठे है weakness है तो यह end point पूर्थी का end point अगनी का end point यह है पूर्थवी मुद्रा इसका इस्तेमाल करना है गुस्सा आता है गुस्सा चुमंतर पहली बात तो गुस्सा नहीं आना चाहिए लेकिन आ रहा है तो घर के घर में symbolic उनको नाम है इसका शांत मुद्रा तो घर में कोई गुस्सा होते हुए दिखा कि उनको दिखा देना ए शांत हो जा गुस्सा चुमंतर शांत मुद्रा बच्चों के लिए एका करता और exam hall में जब जाते है तो बड़ी आफ़त आती है question paper आते ही जिरों में चल जाते है यादी नह आता उस वक्ष यह मुद्रा काम करती है इसका क्यात है ग्यान मुद्रा अंगुठा और इंडेक्स पिंगर यह मिला लेना आखे बंद कर लेना कुछी से कंद में ध्रा धड़्याद आएगा लेकिन यह मुद्रा तभी काम करती है अगर बच्चे ने study किया है तो जो दबार कि heart attack जब रात में आता है पहला reason रहता है कि लेट खाना खाया और दबा के खाना खाया और शत्रपावली नहीं की और direct bed पेच चले गए तो अननलीका से जठर तक जाने के लिए जो समय लगता है वो आपनी दिया नहीं वो दन से pressure आता है और फिर हमारी हाल देखने लायक हो मालूम कुछ नहीं रहता और डर जाते है और फड़ाक से ambulance बुलाके hospital और hospital ले जाने के बाद तो आप सबको मालूम है TMT, ECO, ECG, angiography, bypass नहीं तो angioplastic जरूर होती ही है ख्याल में रखना तो यह टालना है आपको तो आपको थोड़ा सा focus करना पड़ेगा यह जस्ट कुछ second के लिए था तो यह अपान वायू मुद्रा जरूर लगाना जिनको यह symptoms दिख रहे है पॉर एक्जामबल कौन सा symptoms हातों को कंप लेफ्ट हैंड को कंप आता है लेफ्ट हैंड को चीटिये आती है लेफ्ट हैंड को पसीना चुटता है यहां कई तो भी दर देना शुरू होता है यह सीने में जलन होती है यहां दर पीट में दर यह सब एंजायना के लक्षन है तो फटाक से अपान वायू मुद्रा लगाना आकाश पृत्वी अगनी और वायू को दबा दिया यह होगी हमारी अपान वायू मुद्रा कुन लगाएगा जिसको यह symptoms दिखरें वो ने तो उसके सामने मार देख धुन धुन के यहसा यहसा करोगे तब तो धीश हो जाएगा तो मुद्रा ख्याल में रखना और जो पाच्वे माले पे सात्वे माले पे लिफ्ट बंद है या हिल स्टेशन घुमने जा रहा है तो पहली बात तो एक मैना उसने य कुछ किया ही नहीं तो माले पे चर्टेवक लिफ्ट नहीं है तो यह नीचे में लगा दो यह मुद्रा और बड़े आराम से चड़ो सास नहीं बराएगी यह इसकी खासियत है अपान वायू मुद्रा की यह मुद्रा का अभी यह ब्यास जो गिनी चुने मैंने आपको को दे दोंगा और वह आपके इसमें गुर्प में डाल देंगी वह मुद्रा भी आप इसके साथ इस्तिमाल कर सकते हो जब भी योग प्रानायम करते हो तो इसका इस्तिमाल करना है लेकिन खाने के बारे में बताता हो अगर आपको स्पीडिली रिजल्ट चाहिए नंबर वन का रिजल्ट हैने सब घर-घर में ओबेसिटी बहुत बरती जारी है और आपको वेट कम करना चाहते हो तो दिख्षित पैतिया मुग पैतिता हो कुछ मत करो इतना ख्याल में रखना जब तक मैं पसीना नहीं निकालता मैं दुबला होने वाला नहीं हूँ ऐसी कोई भी पूरक है आहार में इस्तेमाल करते हो कार्बो हैड्रेट्स जितने कम कर सकोंगे उतने जल्दी दुबले होंगे एज जैसे बरता है हम अन्नेसिसरी हो रोटी और चाहल की पिछी भागते हैं कोई जुरूत नहीं चार-चार रोटी खाने की इतना भात खाने की अरे मामूली भात थोड़ा सा लेलो लगता हो तो एक आदा फुल का दो फुल के लेलो फेनिश लेकिन फलाहार सला थोड़ा सा ज्यादा उस पे फोकस करो क्योंकि वह एज नहीं है अब जो एज है हमारा अब चाहिए प्रोटीन्स, विटामिस, मिद्रस, खुराक, खाजू, बदाम, किस अक्रोड, गाय का दूद, मस्त, पेठा का जूस, नरेल का पानी, यह शुरू करो, जब भी भुक लगी, एक समोसा कचोरी मैदे के बतात मत काओ, एक ग्लाज भार बढ़िया मुसमी जूस, यह नरेल पानी, देखो कैसे चमत कारी रिजल मिलते हैं, सूब में यह चाय को स्क किप करना पड़ेगा, यह शक्कर, सफेद शक्कर, हो सके तो, घर पे लाना ही मत, लावी मत, वो गूर, जो आता है काला, या और्गानिक, जो भी है, वो थोड़ा सा देखो, पपई, गावरानी मिलती होंगी, वो देखो, केला, कारबाइट, जो भी उसमें डालते हैं, वो निसर गायन करके हमने स्थापन किया है, वो निसर गायन में सब नेचर से जो आता है, ऐसे लोगों से हम जुड़ गया है, कि घानी चा तेल, तो तेल भी कैसा है, वेरिशन करते जाओ, हर मैने में एक ही तेल नहीं यूज़ करना, और एक जने के लिए 500 ग्राम, नवरा पाचट हुन जाता, मस्ता तर्री वाले भाजा, तरले ले पदार्थ, आहा, मोठा छानवाट, पने जिवेला थोड़ से कंट्रोल मद एठेवाईचे, मिठाई पदार्थ बाहर चे शक्के तोवर टाड़ाईचे, घरी के ले ले जरूर खा, परन्तु जानना वजन कमी करा आइसक्रीम वगेरे अभाईट कराऊस लागेल, गोड त्योड़ नाम मातर घेचे, पन्तु घर्चे तुमें एखादाईचे खाऊशकाल, पन्तु बाहर चे शो नहीं, चाहाचे प्रमान कमी करा, चाहाचे समान अंतर एखादाईच वाटल, तक काढ़ा गिव शक्ता, होती चाहा, गिलो एच एक आधा तुकडा, कुटून, आज चाहाए ना तुमाला उप्युकत लवंग टाका, मीरे टाका, काढ़ा, आता जो काए, लैम्टी की काए, तो रोग गाईवर्चा जो यून राला है, जा गाई, गावरनी आपला कड़े नहीं, है जी जिता नीटनेस नहीं होता, अचा ठीका नी आज जन्जावात एता है, मिकाल माजा दूदवाले रिपचला, हाँ काई प्रकार है, तो असा प्रकार है वने सर, कि तया गाईवना जे पोशक वाता वरन पाई जे, आम चकड़े कसा असते मने की, जे काई गोठास तो, ती तुन मग तो युद्राल ते जे घाबर नेचा कारण नहीं, पन थोड़ा से सावधान राएचा है, या अचा पासुन, थोड़ा पार्खुनच दूद याएचा है, चांगला पत्दतीच असेल तरच, नहीं तो अवाइट कराएचा है, पन ये माध्यमा है, पानी माध्यम, दूद म ये थोड़ा से डारेक्ट है होता, उनुन काजी पुर्वोकत से थोड़ा से त्याकड़े पाएचा है, हेल्थ मदे आहाराचा खुब मुठा समन्द है, टाइमिंग तुमचे फिक्स करूंटा का, रात्रीच समझा धावाजुन गिले तो स्कीप करा, जोने जागी ग्लास करते किती कैलरीज 12 पूरिस है, अपन 2-2,000 तो 3-2,000 कैलरीज तुम्हीं खाता साल, तो तुम्ही खायला धा भागता का, तुम्ही खेयला जाता का , तुम्हें थोड़ से अवलोक्न करालाईचा, आपन जर कैलरीज भर पुर घेता हो तो तो तुम बर्न करने गर्जे जहस् कई न कई विकार आले मनुस संजा परन्तु या श्रीर अला एक विशिष्टा से सवेल आउंद्या एक दिवस जरी तुमी सुताला कमांड दिली कल करेंगे मंडे से देफिनेटली आज थोड़ा सोल लेता हो कल ज्यादा जागरन हुआ था तते शरीर तस अईक्त आने रियाक्ट करता है तात पर एक चाहें किती काई हो ती आपले दिन चरिया खंडित ने करेंची कंटीनिव सुरू ठेवाई ची तर तुम्हारा तेचा लाब निशित मेर चलि वान टू थ्री और जोर से जितनी भी जिवा हाँ जिवा बहार निकाल रहे हो थोड़ा सा सभी जिवा बहार निकालते हैं आएने में बीज बीच में इस जिवा को देखना कोई सफेद तो नहीं आ गई पूरी की पूरी सफेद लेयर तो नहीं आ गई उसके उपर थोड़ा भी बेस्ट एकदम निरोगी सशक्त तेज़ लक्षन है पिवड़ी क्यों लाल बुंद गड़बड है थोड़ा सा देखना लेकिन गुला भी एकदम बेस्ट और एक बार यह लिकी मालिश कर लो तीन बार हसेंगे आर्टिपिशल से ही लेकिन हसना अनिवार है खिल खिलाते हुए खिलते हुए वान टो ट्री नहीं जमा और जो और से जो नहीं हो से उनके लिए तो हसना अनिवार होता है चेहरे पे प्रसंदता खुशी यह लहर बड़ा काम का है तो कुछ क्वशन होंगे तो लेंगे आपके मन में जो भी आते हैं आप पूछ सकते हो कल हम शुद्धिक्रिया करने वाले हैं शट कर्म में की छे जो कर्म है उसमें से तीन-चार कर्म तो आपके होई जाएंगे और कल जिनके पास पात्र है जल नेती पात्र वो साथ में रखेंगे तो मेरे साथ आप वो शुद्धिक्रिया कर पाऊगे क्योंकि once in a week जलनेती और जल अगर नहीं निकलता है तो सूत्र नेती जुरूर करना तो यह एंटी के तरफ जाने की जूरत ने पड़ेगी sinus के problem है साल भर छीकते रहता है तो वो भी problem सौल हो जाएंगे लेकिन confidently करना है नियमीत तोर पर हफ्ते में एक बार करना है बड़े फाइदे हैं कोई डरने की कोई बात नहीं अभी पंचकर्म आयरुवेद इसको थोड़ा सा फोकस करना है प्राकूर्तिक चिकिस्सा नैच्रोपेति को importance देना है तो आपके कुछ क्वेश्चन ने तो फिर हाँ मैंने उस दिन कहा था यह शंक शंक आपको बजाना है बच्चों को बचाना यह अनुलिमिलम का काम करता है यह शंक नाद सुब शाम तो यह ताकत लगती जब सास लेते हो और फूंगते हो तो यह पूरा लंग्स पारफुल होते हैं तो यह भी आप एक एक्टिविटी जो नेती पात रहें यह लागर पातव आपके पास होंगा और गरम पानी थोड़ा संघन अरर यह है ट्यूब नेती अगर जल्हन नहीं निकलता है तो यह ट्यूब से हम नासीका में डालके मुहसे निकालते हैं, तो वह पैसेच हम क्लियर करते हुए वहां की प्रॉब्लेम सौल होते हैं, और फिर प्रानायम करते हैं, बड़ा मज़ा आता है, क्योंकि नासिका मारणा कर खुल चुका होता है, यह दंडघ है, दंडधोती के लिए काम में आता है, पानी जब पिते दंद्धोती लिटर, और फिर यहां से àsa हम निकालते हैं, या फिर वमन धोती वह भी एक क्रिया है शटकर में उससे भी नहीं जमान और एंडोस्कोपी कॉलोनस्कोपी आपको मालूम है नाम तो यह एंडोस्कोपी का काम करता है यह कॉटन का कपड़ा है पत्तला है मच्छदानी को जैसा रहता है यह निगलना पड़ता है और पूरा अननलिका को चिपक के वो पूरा साप करते हुए पूरी नलिका क्लीन करता है और यह पत्ति बाहर निकलना होता है पहले निगलना होता है अंदर में और सद लगाके या दूद में डालके यह अंदर जाता है और अननलिका को साप करके बाहर निकलता है तो योग प्राणायम में ये शटकर्म का उम्हात्वर अन्यने साथ में ये कल हम इसमें से कुछ क्रियाय जरू करेंगे अभी प्वेश्चन एंसर ने तिया रुकेंगे कुछ बाते मैंने बताई थी कड़ी पत्ता दस पत्ते रोज खाना है कड़ूनीम हां बोला हाता है है फोल के लिए कोई मुद्रा बताई है फोल नहीं नहीं उसके लिए अर्दहलासन विपरित करनी स्रवांगासन या गुष्टी कराई जाये तुमाला आनी शिर्शासन जमत असल शिर्शासन शिर्शासन आचे लाब मंजे आज पावे तो जमाज़ा पाहताने यहला कई डाय करेजी गर्ज़त नहीं पड़त। साथ सतर पंदः आरामात पिकाला लागेल पर उन्तु गढ़ण आर नहीं अर्दहलासन सर्वांगासन विपरित करनी स्रिशासन यह सर्व डोकयान सथी आउशकाया आँगा अनी मैलान मदें यह नकरत असले मोई कि इस गढ़णाच प्रमान पांडर होनाच प्रमान हे जास अवाड़ जाता वुन यह आस्नान वर भर द्या अनि गरम पानी डोक्या वर नहीं टाकाईचा जन्जनी जाहा अरे नहीं बिल्कुल नाम मात्र अनि आपन जो कंगवाब आपर तो तो बारी कसक बिल्कुल नहीं अग्दी हलका पुलका सहज जासते दोन मिलिमीटर तीन मिलिम थोड़ सानी नवीन पैटर मदे तेल नहीं लाओ तेल फार घर जेचा है माजा आईनी जर खोब्रेल तेल लाओ लो तो तेंचा जुन पहा तुमी काई लाओ त्या खोब्रेल तेल फार अन्यने साधान महतो है आता इतके तेल आले लिए आनि तया मार्केटिंग में आपन खसतो और माघ लेखा पासुन तो काय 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 लाओन भसतो कमा रिजल्ट मीयत नहीं परुंतो खोब्रेल तेल रात बजुला और ऑरीजनल मिया ले तो बगाज़ा पतन जली मदे तुमाला ऐ न को ये चांसे साग़े संगले संगले ठीक है ने तुम्हाला ओरिजिनल खोबर तेल मिउशक्त हो पर खोबर तेल best सब्सक्राइब करते हैं तो यह सब्सक्राइब करते हैं तेल अवाइट करते हैं जेके आपन फलीच, सोयविनच, जौसाच ती डारेक्ट खोब्रयाची तुक्ड़े खोब्रा किसुन खोब्र जास्ते खाते नाराच पानी ते एकदम चेरा मदे फरक पड़लेला है ती फ्रांस लाओ ती दोन मेने मगी इकड़े आली आनी डारेक्ट वर्क पाम हम सुरुआ है तो दोन अडीच वर्चे जाले योगा मदे भर पूर्टी कारे करना आली ले तर आहर वियाराकड़े जास्तर लक्षाते तैमादे या खोब्रयाची डोल खोब्रयाची महत्वा खुब वर्चे वर थया खुब्रेला वापर तो मनुन एख फोडखालीन झाला खुब्रेचा प्रशाथ खाले ऊड़ नहीं है मुद्धा माना उलो खुब्र, सर्वम्यून खा, प्रतेक त्या उपमयावर, त्या पोहावर, ताका ते खुब्र, मसाले भातावर, ताका ते खिजून, खुब्र, उलो खुब्र, खुब महत वाचा है प्रतेक्श रित आतला जे ओईलस ते मीत शर्राला आंते घटक में आले मों चेहा एकदम मस्त होतो अजन के अपला अब बोला सर अवाज रहा हो ये तो है तुमस्ता आवाज काट बीड़ान भुक्त है अजनका ही तुसर जाले कट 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 होतो है घ्रक मत तुमस्ता चेहरास तो क्लियर यितन तुमस्ता वाज क्लियर है तुम यह घ्रक में कुछक्य करदा। ड़ालई सर एं उब लिधे बनकुरन भागा। वान्खिड़े सार वीडियो बन करावरें पर दूमी आनि बोला नाई सार वीडियो बन करावरें अन्सर तुमी सार आवाज नहीं एतने वान्खिड़े सार नाई सार आता पन कटा था सहे बहर बहर ठीक है तीक है मैं मला वीचार फोनुर वीचार अंसर काई प्रॉब्लम ने मादा नंबर लिएंगा नाइन नाइन सीख जिरो टूफाई शिक्स टू डबल पाई मैडम करूं गया आनि कराल मला पोन सर दांतों की मजबूते के लिए कोई आसन नहीं लेकिन उसके लिए मजबूते के लिए थोड़ा सा जो इने अमल हो गरे जो हम दूद का इस्तेमाल ज्यादा और यह गन्ना गन्ना उस मंदौपन वह अगर मस्त चबाई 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 उसको एक्जसाइज देना है तत्परे क्या है कि हम दातों को पहले के सदा धेर सारे लोग आपको मालूम होंगा सुपारी खाते थे कटार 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 अब तुपारी भी बंद होगी अभी क्योंकि दाती अभी उतने मजबूत नहीं लोगों के कारण सारे होंगे उसमें लेकिन अभी वह शुरू हो गया तो कहां का कट होना तो तूट जाना तो स्टेंथ नहीं रह पा रही तो उसको जो मूँ बेसिकली खाना पीना क्या है उस तरह से डिपेंड करता है क्योंकि कैल्शियम डेफिसेंसी तो उसका घटक ही ही है वह बढ़ाना पड़ेगा तब कई आसन उसके लिए नहीं उसके तो नहीं थोड़ा फरक पड़ू शकतो शितकारी नी करता है शितकारी करता है दातार दाठ्यन थोड़ा से सलयवानी ते जे ग्याप असता ते मोक्य होता ते वड़ा पूर्ता फायदा है परन्तु स्टेंथ मिवाईचे सेल तुम्हाला आहर वियारा मदे बदल करून और दोन टाइम दाध घासने चान असा ओईलिंग ते लानी पन रगड़ाय चासते दाता ना फार कमी लोका करता है जुने लोका करा है चे पुन तो आता नवीन मदे ते अलग-अलग पेस्ट आले ले ले आनि अचा वापर हो तो ते चमो स्टेंथ रहेला जाजी के गैरंटी ये प्रश सावापर थोड़ा सो तो फरक पढ़ लेला चाहिए नहीं डायलैसिस शुरू है और उस वक्त तो अपन ये अपना काम नहीं करता अब जब यह यहां तक नहुबत आगी यह शुरू में बेसिक कीस में हमारा योग प्राणयम काम कर लेगा जैसे पकड़ में आता तो थोड़ा सा एक अदे बार हमारे पतंजली जो सेंटर दे चिकिस साल है वहां पर थोड़ा सा दिखा दिए तो फिर ट्रीटमेंट हो सकती है और जो रिकमेंट करेंगे वहां पर डॉक्टर तो वो फिर योग शिक्षक आपको बता देंगे क्या करना है कैसे करना लेकिन तो फिलाल अभी डालेसिस पर तो रिस्क नहीं उठाना है उनका हो जाने दो एक बार और फिर है बोला गुड़ मॉनी सर में केला है तुम्हें मंटला होता तरिफिक पेल्वी करीजन पर बैक पेंट होता है ता आएंगी हरूरू थे अप्टा एक्जरसाइज यासता जहला पर पर लुड़ ग्यान मद गेलो होता है तुम्हें पर टेस्ट के लिया यूरीक असीड कमी आहे परत लोग पोलेस्ट्रॉल आहे अच्छा आए अच्छा इंजेक्शन में ता बी ट्वेल बी सी बी ता निये पटकन मसता वर्शबर मसता जात होते है एक सेट लान तो पो एजेक्शन था तरह तरह नहीं फरक पड़ता हो ठीक है न तो थोड़स थोड़स सब्सक्राइब है अनि है रिगूलर करा यह प्राणां तीन में लान तो तुम्हाला रिजल्ट सुरू होन जाता जानि कदीज काई के लिए नहीं है फोड़स विलंब लग तो पन तो कायम स तो थोड़ सब्सक्राइब कर दो तरीथा थामूय अपन कहीं प्रस्ट अपन धन्यवात सरांचे घंडेला शटकरम लेग रियाख रहा पन डियाला थैंक यू सर अधि थैंक्यू तैंक्यू थैंक्यू अल ऑफ यू लाफ यू लाफ सेंस के पार्टिसिपेंट्स आं जिनक सेमिनार से जूलोजी वालों के सेमिनार से दस से ग्यारा या तो पॉने ग्यारा तक लेंगे और बॉटनी के यूजुवल टाइम जो अपना तीन बजे का है उसमें रहेंगे जस्ट अ मिनिट हां डॉक्टर रूपाली पाटिल डॉक्टर लेजबी मैत्यूज मैम डॉक्टर मादूरी ठाकरे और डॉक्टर मादूरी वर्भे आप लोगं के सेमिनार दस बजे होंगे तो आप लोगं विंटिंग जॉइन के रिए बाकि लोग भी जॉइन कर सकते हैं मिटिंग अगर उंको करना है तो बट प्रेफरबली आ वो आप लोगों का भी मूड नहीं रहता है एक्जॉस्ट होने के बाद आप लोग भी उतना 100 परसंट नहीं दे पाते हैं अपना भी साटिस्फेक्शन नहीं होता है एक्स्ट्रेंग करने में विए फ्रोसीड विद्जूलोजी सेमिनार से 10 o'clock ठीक है इस मैंने जो अबडेट भी जाना माम कल वही ठीक है ठीक है ठीक है मैं करूँगी दाउंडोड ठीक है थैक है ठीक है और अगर इनके सेमिनार सोने के बाद कोई और पार्टिसेपेंट्स को को देना है ताइम विदिन टाइम अगर होता है तो आप लोग भी रेडी रहेगा ठीक है चलिए यहाँ पर रुपते हैं वी विल मीट है टेन ओप लोग को कि थैंक यू मैं थैंक यू थैंक यू थैंक यू मरम